चॉकलेट डोसा सुनने में थोड़ा अजीब लगेगा, बट खाने में सूपर क्रंची और टेस्टी चॉकलेट वैफर जैसा लगेगा, तो जरूर ट्राइ करें सबसे पहले तवा को मीडियम गरम कर लेंगे, फिर थोड़ा सा पानी डाल के क्लीन कर लेंगे अब एक बड़ा चमस डोसा बैटर डालेंगे और एकदम पतलाई स्प्रेड कर लेंगे, फिर इसे मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन कर लेंगे और फिर चॉकलेट सॉस, चोको चिप्स और क्रस्च किये हुए चॉकलेट स्प्रेड कर देंगे और अगर आपको सिर्फ पांच मिनट में बिना कोकिंग के जैरी मिल्क, फ्रूट और नट बनाना हो तो रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कॉमेंट सेक्शन में मिल जाएगी जरूर से चेक करें और बस डोसा एंजोई करें